फिल्म दिवार के शुटिंग यहीं होई थी और अब ज़्यादा वो लाब सेहर के लचाने है हर्याली ही हर्याली और मौसम भी अपना साथ देता हुआ है यह चोटा से गाओं है इसके बाद अपने कोईले की खडान यह है रास्ते में रास्ते और यहां पर दिन में एक दूबार पानी जरू डाल दी जाते हैं तो इतना डस्टी हो जाता है कि जब जब गाड़ियां से आएगे और जाएगी पुरा अगल बगल डस्टी डस्ट और अभी शाम हो चुका है जिनकर काम कर समय खतम होता हुए सारी गाड़ियां इधर दर लगी हुए तो छुट्टे का आनन्द और मजा लेते हुए यहां के बारकर एक पेड़ के नीचे बैठके आपसे बात करते हुए और बड़े ध्यान से हमने को देखते हुए क्या नजारे हैं तो स्वागत है मेरे येट्यो चैनल कॉस्ट तुवेदी में अभी हम है जारकंड कोईले की ख़दान में क्या बल्की है अब लग रहा है कोई 3D मूवी देख रहे हैं कि दिखने में नहीं लेकिन रियली काफी जादा बड़े हैं तो जादा ही बड़े हैं और क्या नजारे हैं इतने खुबसूरत हैं कुछी देर में इसको हम दो गाइट करेंगे दर है थोड़ा उसके लिए अपने पास इसमें बैक कैमरे लगे हैं अंदर के विन में एसी है एक दम चलाएंगे और सही बात उपर से नजारे बिलकुल ही अलग हैं काफी दलक खुशूरत कित्रे हैं आज जाल मेडिया आज हम लोग है खाडियों और खाटियों के अंदर यह देख सेंदर अंदर हर तरफ नजार ही नजारे देखिए कितने छोटे छोटे लग रहे हैं हर तरफ कोईले ही कोईले अभी काम देखे चालू है इतनी बड़ी बड़ी मक्षीने यह जेसे भी तो नहीं हो सकती है देखें काफ़ी गहरी खाई है अंदर पानी भी है यह सब छोटे पहाड़ देख रहे हैं यह सब कोईले के पहाड़ हैं और जितनी बलकी देखने में उतनी ही लाइट चलने में स्मूध अंदर से आदे मज़ा बाहर इसका मिरर है तुछे देखें के लिए जिदर देखेंगे इधर कोईले कोईले ही कोईले ब्लाक गोल्ड और इसमें जर्क पता नी चलता इसके नीचे लिए बाइक है या चोटी कोई कार भी आ जाए तो पता नी चलेगा राइडिंग का लुप लेते हुए शलेंद भी है यह देखें बुदा ब्लाक सब कोईला है यह यह देखें काफी बड़े टायर है छे फूट के उपर के अब यहां से बाहर निकलते हुए पीच में छोटी चोटी गाउं और जंगल में लेंगे तर यहां पर इस फॉक्स दिखने नॉर्मल है लेकिन किसे लिए कोई दिखत नहीं करते हैं यहां के लोग काफी अच्छे अफ्रेंडी हैं यह देखें वही इसे में अब अभी लाइट कर रहे थे यह काफी बड़ी है अधान यह देखें पानी का कि अच्छे लग रही है जब इस पर यलो लाइट अब पिछे से वाइट बैग्राउंड वास्वान के सारे पेड़ों के निशान लगे हुए है और यह वैसे काफी बड़ा है यह समर से बुले और काफी ठंडा पानी आता है इसमें थेंक यू फॉर वाचिंग कि अच्छे बड़ा है